अतो जयांश पुरुषः पादोऽस्य विश्वभूतानि त्रिपादस्य अमृतम दिवि। त्रिपादूर्ध्वमुद्येत पुरुषः पादोऽस्य अभवत् पुनः। इस सृष्टि में जो कुछ भी हुआ है, जो कुछ भी हो रहा है, इस दृश्य और अदृश्य जगत में जो भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष है, पर्वतों की ऊंचाई हो, सागरों की गहराई हो, फूलों में सुगंधी हो, विद्वानों की विद्वता हो, शौर्यों का शौर्य हो, इस सृष्टि में जो कुछ भी उत्तम है, जो कुछ भी श्रेष्ठ है, जो कुछ भी उत्कृष्टतम है, जो कुछ भी श्रेष्ठतम है, वह उस सर्वशक्तिमान परमात्मा के अनंत गुणों और अनंत ऐश्वर्यों का एक खंडित प्रतिभास है। वह अपनी सत्ता से इस जगत में सर्वव्यापक होकर के ओतप्रोत है, लेकिन उसकी महिमा इस संसार से भी अनंत है और उसका मूल स्वरूप इस साकार रूपी जगत से परे, निराकार से भी परे, अक्षर की चतुष्पाद विभूति, सत्स्वरूप केवल ब्रह्म, सबलिक ब्रह्म, अव्याकृत ब्रह्म से भी परे अपने अखंड एकरस धाम में स्थित है। वही करता है, वही धरता है, वही विधरता है। उसे ही गीता ने उत्तम पुरुष कहा, उसी ने, उसे ही वेद ने त्रिपाद ऊर्ध्व मुद्देत पुरुष कहा, उसे ही यजुर्वेद ने आदित्य वर्ण वाला कहा। उस सर्वशक्तिमान सकल गुण निधान अपनी सत्ता से सर्वव्यापक आत्माओं के प्राण प्रियतम प्राणनाथ प्राण वल्लभ प्राणेश्वर प्रियतम प्राणनाथ को हम प्रणाम करते हैं। ऋग्वेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद में वर्णित इस पुरुष सूक्त में उसी एक अखंड रस परमात्मा की तरफ संकेत किया गया है, जिसकी महिमा आज इस मंच से गाई जा रही है। इस सृष्टि में 800 करोड़ लोग हैं। 2010 में एक सर्वे हुआ था, उसके अनुसार विश्व की 80% जनसंख्या आस्तिक है। किसी ना किसी परमात्मा को मानती है, किसी ना किसी धर्म संप्रदाय से अपना संबंध रखती है।
मैं जब जर्मनी में था तो एक दिन सभी वैज्ञानिक बैठ करके एक प्रकार से धर्म का उपहास उड़ा रहे थे। उसमें एक मुसलमान था, उसने कहा कि पैगंबर मोहम्मद हमारे मसीहा हैं और जन्नत हमारा आखिरी ठिकाना है। हमारे मसीहा उस परमात्मा के सामने हमारी सिफारिश करेंगे और हम उस जन्नत में दाखिल हो जाएँगे। उसमें एक क्रिश्चियन था, उसने कहा, जीसस, ईसा मसीह हमारे मसीहा हैं। जब हम इस संसार से जाएँगे तो वो उस ऑलमाइटी से हमारी सिफारिश करेंगे और उस पैराडाइज में हम एंटर हो जाएँगे। अब उसमें एक हिंदू भी था, उसने कहा कि हमारे यहाँ तो अनंत लोक हैं, ब्रह्मलोक है, स्वर्गलोक है, जनलोक है, तपलोक है, बताओ कहाँ किसने जाना है? उस आराध्य के लिए, उस लोक के लिए एक आराध्य है, उसकी उपासना करो और उस लोक को प्राप्त कर लो। सामान्य तौर पर बौद्ध दर्शन में परमात्मा या स्वर्ग की कोई धारणा नहीं होती, लेकिन तिब्बत के पास बौद्धों की भी एक शाखा है, वो भी एक स्वर्ग की कल्पना करते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ जो स्वर्ग है उसका नाम अमरावती है, मरने के बाद हम सब लोग वहाँ पहुँच जाएँगे। और यूरोप की जो पूर्वी सभ्यताएँ हैं, जिन्हें स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कहा जाता है, वहाँ यह मान्यता है कि जो अखंड धाम है उसका नाम है वलहाला। यहाँ से जाने के पश्चात हर कोई उसमें प्रवेश प्राप्त करेगा। इसी तरह से इजिप्ट की संस-, कुछ जातियाँ हैं, वो कहती हैं कि उस अखंड धाम का नाम आरू है। मेरा किसी मित्र के यहाँ जाना हुआ, जिस कॉलोनी में वो रहते थे उस कॉलोनी के गेट पर लिखा था वेलकम टू गैरोडिगेनो। मेरे मन में जिज्ञासा उठी कि ये क्या है, तो पूछने पर पता चला कि वो पारसी हैं और पारसियों के यहाँ पर जो स्वर्ग है उसे गैरोडिगेनो कहा जाता है। अब उन्होंने कॉलोनी के बाहर ही लिख दिया कि वेलकम टू गैरोडिगेनो, यानी हमारे स्वर्ग में आपका स्वागत है। इस संसार में एक कहावत कही जाती है, मुंडे मुंडे मति भिन्ना, कुंडे कुंडे सरस्वती, कि जितने लोग हैं, जितनी बस्तियाँ हैं, सबके अपने राम हैं। हर जाति ने, हर संप्रदाय ने एक कल्पना की है और उसको सोच करके सब जो वहाँ वैज्ञानिक बैठे थे वो हंस रहे थे कि ये आखिर आध्यात्मिक पुरुषों की बुद्धि को क्या हो गया है। सबने अपनी कल्पना लोक के पंख लगा करके कल्पना लोक में विहार कर रहे हैं। किसी को कहीं जाना है, किसी को कहीं जाना है। मेरे मन में यह विचार आ रहा था कि उनमें से यदि कोई हमारे दर्शन को भी पढ़ता, जिस तरह से आज प्राणनाथ जी को या निजानंद दर्शन को प्रस्तुत किया जाता है, उसे भी यही भान होता कि निजानंद कोई संप्रदाय है और प्राणनाथ जी इसके मसीहा हैं। परम धाम कोई स्वर्ग है और ये जितने लोग अपने आप को सुंदर साथ कहते हैं, इन्होंने भी कल्पना लोक के पर लगाए हैं और ये भी अपनी कल्पनाओं में मग्न है कि इस संसार के बाद कोई परमधाम है यहाँ से बहुत दूर जहाँ हम पहुँच जाएँगे। इस संसार के अंदर वर्तमान समय में साढ़े चार हजार से अधिक संप्रदाय हैं। हर किसी की अपनी मान्यता है, हर किसी ने अपने ब्रह्म की व्याख्या की है, हर किसी ने अपने अखंड धाम की व्याख्या की है। कई बार मन में प्रश्न उठता है कि आखिर ब्रह्म की आवश्यकता ही क्यों है। श्वेताश्वतर उपनिषद का पहला श्लोक यही है, किम कारणम ब्रह्म, ब्रह्म का प्रयोजन क्या है, आखिर हम ब्रह्म की धारणा ही क्यों करें। आप नई पीढ़ी के लोग कई बार मुझसे प्रश्न पूछते हैं कि हमारी जो अगली पीढ़ी है वो धर्म में किसी प्रकार से विश्वास नहीं रखती, परमात्मा में उसकी कोई रुचि नहीं है। उन्हें लगता है कि परमात्मा की कल्पना ही क्यों की जाए। मोटे तौर पर जब व्यक्ति भौतिकता की राह पर पकड़ता है, चलता है, तो उसे लगता है कि परमात्मा एक व्यर्थ कल्पना है। लेकिन यदि कोई वैज्ञानिक है, यदि कोई विज्ञान का अनुसंधान करता है, तो बड़े से बड़ा नास्तिक भी कहीं ना कहीं मन में यह मानता है कि इस सृष्टि को चलाने वाला कोई ना कोई तो होगा। आपको मैं दो उदाहरण देता हूँ। आप सबने मोबाइल देखा होगा। मोबाइल के अंदर एक चिप डाली जाती है जिसमें डेटा होता है।
आपका शरीर यहाँ पर बैठा हुआ है, आपको शरीर को चलाने वाली छोटी से छोटी जो कोशिकाएँ हैं, जिन्हें आप आँख से देख भी नहीं सकते, उसमें किसी ने पूरे शरीर की प्रोग्रामिंग कर दी है कि कब आप उठेंगे, कब आपको भूख लगेगी, कब आपको प्यास लगेगी, कब आपको भोजन करना है, कब आपको क्रोध करना है, कब आपको नींद आएगी। और जितना डेटा आपकी कोशिकाओं में किसी ने भरा है, यदि उस डेटा को किताब में लिखने का प्रयास किया जाए तो आप जानते हैं कितनी किताबों में उसे लिखा जाएगा? उसे 175 किताबों में लिखा जाएगा और एक किताब ढाई लाख पेज की होगी। सोचिए, इतनी बड़ी सत्ता को चलाने वाला कितना सूक्ष्म रूप धारण करके हमारे अंदर हर चीज को व्यवस्थित कर रहा है। हमारे अंदर जो डीएनए है, आपके अंदर जो डीएनए है, यदि पूरे शरीर के डीएनए को निकाल करके एक तार बनाई जाए तो सूरज से लेकर के चाँद की दूरी को चार हज़ार बार नापा जा सकता है। बड़े से बड़ा वैज्ञानिक जब इन बातों को देखता है, समझता है, तो उसे लगता है कि यह सब अनायास नहीं हो सकता। कोई ना कोई है इसके पीछे, कोई ना कोई अखंड सत्ता है। मुझे बोलते हुए पाँच मिनट हो गए। क्या आप जानते हैं कि इन पाँच मिनटों में आपकी ये जो त्वचा है, इसकी पचास हज़ार कोशिकाएँ मृत प्राय हो गई, मर गई, और पचास हज़ार नई कोशिकाओं ने जन्म ले लिया। मैं जो यह भाषण बोल रहा हूँ, यह संदेश आपके मस्तिष्क में 400 माइल प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ रहा है, जिसे आप सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। बड़े से बड़ा वैज्ञानिक भी जब इन तथ्यों को देखता है तो उसे लगता है कि नहीं, यह अनायास नहीं हो सकता, कोई ना कोई तो है, भले ही हमसे अदृश्य है, भले ही आज उसको हम कागज पर आकृति नहीं बना सकते, भले ही आज हम वैज्ञानिक मापदंडों से उसका मापन नहीं कर सकते, लेकिन कोई ना कोई है जो इस सृष्टि से परे होकर के भी इस सृष्टि के अंदर अपनी सत्ता से ओतप्रोत है, जो इस समग्र संसार का संचालन कर रहा है। तारतम वाणी भी कहती है, पाँच तत्व मिल मोहल रच्योरी, अंतरिक्ष क्यों अटकानो, या के आस पास अटकाव नहीं, तुम जाग के संशय बानो। यदि आपको मैं एक छोटी सी गेंद दूँ और उसे कहूँ कि आप इसको हवा में एक सेकंड के लिए खड़ा कर दीजिए, क्या आप कर पाएँगे? नहीं कर पाएँगे। लेकिन असंख्य तारे, असंख्य सौर मंडल, असंख्य आकाश गंगाएँ, असंख्य निहारिकाएँ, आप जानते हैं आकाश में किसने थाम रखी हैं?
कोई सहारा नहीं, या के आसपास अटकाव नहीं। पाँच तत्व मिल मोहल रच्यो है, अंतरिक्ष क्यों अटकानो? कि कौन है जिसने निराकार अंधकार रूपी महत्व तत्व से यह सारा संसार खड़ा कर दिया? अवश्य मन में जिज्ञासा उठती है, कोई ना कोई तो वो सत्ता है जो सबसे बृहत है, जो सबसे महत्व है, जो सबसे विशाल है, उसे क्या कहा जाए? संस्कृत में उसके लिए शब्द प्रयोग किया गया, उसे ब्रह्म कहा जाए। ब्रह्म का मतलब है जो सबसे बृहत है, जो सबसे विशाल है, जो सबसे महत्व है, उसे संस्कृत साहित्य में ब्रह्म कहा। और यजुर्वेद ने यह घोषणा की, आदित्य वर्णम तम सहा परस्तात्, तमेव विद्वान न विभाए, तमेव विदित्वाति मृत्यु मेति ना अन्यः पंथा विद्यते अन्याय। कि इस अंधकार से परे कोई आदित्य वर्ण की आभा लिए हुए कोई पर पुरुष है, यदि उसको प्राप्त कर लिया, तमेव विद्वाति मृत्यु मेति। इस मंत्र का चौथा चरण सबसे महत्वपूर्ण है, न अन्यः पंथा विद्यते अन्याय, कि केवल तुम्हें जानने के पश्चात न अन्य पंथा, और कोई दूसरा मार्ग ही नहीं है। ब्रह्म के उस स्वरूप की व्याख्या करने के लिए अनेक ग्रंथ लिखे गए, दर्शन लिखे गए। श्वेताश्वतर उपनिषद में सबसे पहली जिज्ञासा यही, किम कारणम ब्रह्म, ब्रह्म का क्या प्रयोजन? वेदांत दर्शन अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, आओ अब ब्रह्म की जिज्ञासा करें कि वो कौन है जिसने इस सृष्टि को, आपको, हमें धारण कर रखा है। जिस प्रकार प्राणों से मेरा शरीर प्राणवान हो उठता है, इस सृष्टि का प्राण कौन है? कौन है जो प्राण बनकर इस सृष्टि को प्राणवान्वित कर रहा है? अपुरुषोय वेद के रूप में वाणी अवतरित हुई। उनको व्याख्या करके उसको सरलतम बनाने के लिए ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए, फिर उपनिषद लिखे गए, फिर उसके बाद दर्शन ग्रंथ लिखे गए। एक एक दर्शन को जब हम पढ़ते हैं, आपको पढ़ करके आश्चर्य होगा कि चाहे कपिल मुनि का सांख्य दर्शन हो, चाहे गौतम ऋषि का न्याय दर्शन हो, चाहे कणाद का वैशेषिक दर्शन हो, चाहे जैमिनी का मीमांसा दर्शन हो, चाहे पतंजलि का योग दर्शन हो, और चाहे बादरायण का वेदांत दर्शन हो, इन छह दर्शनों में ब्रह्म तत्व की जिज्ञासा, जगत प्रकृति की जिज्ञासा, इतना विशद वर्णन हुआ है। और यह सौभाग्य भारत भूमि को प्राप्त हुआ, जहाँ पर ब्रह्म तत्व पर इतनी गहन चर्चा हुई, इतना गहन निरूपण हुआ। इसीलिए श्री जी ने भी भारत भूमि की महिमा इस वाणी में गाई है, भौम भली भरत खंड की। एक खाली वेदांत दर्शन जिसमें ब्रह्म तत्व की जिज्ञासा है, उस वेदांत के ऊपर अनेक वाद, अनेक संप्रदाय स्थापित हुए। अद्वैतवाद, द्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद, वीर शैव विशिष्टवाद, शैव विशिष्टवाद, अचिंत्य भेद भेदवाद। महान पुरुषों ने ब्रह्म की जिज्ञासा में इतने ऊँचे भाष्य लिखे। श्री भाष्य को पढ़ें, गोविंद भाष्य को पढ़ें, वेदांत परि पारिजात भाष्य को पढ़ें, अंकुर भाष्य को पढ़ें, लगता है कि ये क्या विद्वानों की विदग्धता मानो जैसे आकाश को छू रही है। स्वयं श्री जी ने वाणी में स्वीकार किया है, यों तो आए बुद्ध के सागर, कई गुण खट ज्ञानी कि छह दर्शन, खट ज्ञानी यानी छह दर्शनों में सृष्टि और ब्रह्म के छह कारणों का निरूपण करने वाले ऋषियों की विद्वता। श्री जी कहते हैं कि ये बुद्ध के सागर हैं, सामान्य व्यक्ति नहीं है। इनकी रचनाओं को पढ़ता, पढ़ते हैं तो ऐसा भास होता है कि मानो प्रज्ञा उतर आई है, मानो ज्ञान का प्रकाश उतर आया है, मानो ज्ञान का सागर उमड़ पड़ा है। लेकिन उपाय किए अनेकों पर काहू ना लखानी। हर कोई प्रयास तो कर रहा है कि किसी प्रकार से ब्रह्म के उस स्वरूप का निरूपण हो जिसको पाने के बाद कुछ पाना शेष नहीं रह जाता। लेकिन ए वाणी निज बुद्ध बिना जाए ना लखानी। मैंने कल भी लक्ष्मी जी का दृष्टांत आपको दिया था। हमारे समाज में बार-बार लक्ष्मी जी का दृष्टांत दिया जाता है। उसमें एक बात बहुत अहम है।
वाणी की चौपाई आती है कि और ठोर वैकुंठ का कहने वाला श्री भगवान लक्ष्मी तहां श्रोता भाई। कि वक्ता के रूप में जब श्री भगवान बैठे हैं, महाविष्णु जिसके श्वास से चारों वेद उत्पन्न होते हैं, और श्रोता कौन? श्रोता जहाँ लक्ष्मी भई, लक्ष्मी जहाँ श्रोता भई। सात कल्पांत लक्ष्मी जी ने तपस्या की। आप सात मिनट भी यहाँ पर बैठेंगे तो सात बार अपने हाथों और पांव को ऊपर नीचे करेंगे। सत्तर मिनट किसी को ध्यान में बिठा दिया जाए तो शायद सत्तर बार नींद की झपकी आ जाएगी। लेकिन सात कल्पांत क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि इस संसार के अंदर हर कोई लक्ष्मी को मांग रहा है? अभी कुछ दिन बाद दीपावली का त्योहार है। भारत की जनसंख्या डेढ़ सौ करोड़ है, जिसमें से सौ करोड़, सवा सौ करोड़ में से नब्बे करोड़ हिंदू हैं। नब्बे करोड़ हिंदू अपने घर में लक्ष्मी जी का फोटो लगा करके उनसे लक्ष्मी मांगेंगे, धन मांगेंगे, संपत्ति मांगेंगे। लेकिन वह लक्ष्मी जो संपूर्ण जगत को, श्री जगत को धन संपत्ति देने वाली है, वह सात कल्पांत तक तपस्या करती है। क्यों? क्योंकि उसे अखंड का वह रस चाहिए। लक्ष्मी जी जहाँ श्रोता भाई, आप सोच सकते हैं कि सात कल्पांत तक तपस्या करने के लिए लक्ष्मी जी में कितना धैर्य होगा, कितनी गहन पिपासा होगी, कितनी गहन अभिप्सा होगी। लेकिन फिर भी श्री भगवान उस ब्रह्म के स्वरूप का निरूपण नहीं कर सकते। इसीलिए बार बार कहा है कि बेहद के साथी सुनो बोली बेहद वाणी, बड़े बड़े रे हो गए पर काहू ना लखानी। कितने आचार्य, कितने धर्माचार्य, कितने सांख्याचार्य, कितने विद्वान, कितने ऋषि मुनि पैगंबर इस सृष्टि में आए, प्रयास किया लेकिन उसके स्वरूप का वास्तविक निरूपण नहीं कर पाए। लेकिन मेरा यह मानना है कि सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में इस भारत भूमि में जो हुआ है वह एक इतिहास रचा गया है। किरंतन में एक जगह महामती जी कहती हैं कि और साहिबी कई सिर मेरे, दई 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 जो दाब, सब दुनिया के दिल में आनी दे साहिदी किताब। सब दुनिया के दिल में आनी कि एक दिन ऐसा आएगा जब इस संसार को, समस्त विश्व को प्राणनाथ जी की पहचान होगी। उस दिन घर घर में इस वाणी का गूंजमान होगा, उस दिन हर घर में प्राणनाथ का नमन होगा। और मेरा यह मानना है, मेरी यह प्रबल धारणा है कि यदि उस दिन धर्म का इतिहास लिखने कोई इतिहासकार बैठेगा तो धर्म के इतिहास के दो खंड होंगे, एक होगा पूर्वार्चिक और एक होगा उत्तरार्चिक। पूर्वार्चिक माने धर्म और ब्रह्म की जिज्ञासा के बारे में श्री जी से पहले जो कुछ भी कहा गया, और उत्तरार्चिक यानी धर्म और जिज-, ब्रह्म की जिज्ञासा में श्री जी ने वाणी में जो कहा, क्योंकि जैसे ही वाणी का अवतरण हुआ धर्म की जिज्ञासा, धर्म की परिभाषाएँ बदल गई, ब्रह्म को लेकर के जो विचारधाराएँ थी वो बदल गई। संप्रदायवाद, संकीर्णवाद, जातिवाद, जिन बेड़ियों में धर्म कहरा रहा था, श्री जी की यह वाणी उन सभी बेड़ियों को तोड़ करके शाश्वत धर्म का ऐसा विशुद्ध रूप समाज के सामने प्रस्तुत करती है, जिसको सुनने के बाद, जिसको हृदयंगम करने के बाद सुख शीतल करूँ संसार का यह उद्घोष सफल होने में एक क्षण भर का भी समय नहीं लगेगा। आज हम प्राणनाथ जी की महिमा का बखान कर रहे हैं। यदि मुझसे कोई पूछे कि प्राणनाथ जी कौन है, तो मैं यही कहूँगा कि गीता में योगेश्वर श्री कृष्ण ने अर्जुन को उद्बोधन, उद्बोधित करते हुए जिस उत्तम पुरुष के प्रति इशारा किया, वह उत्तम पुरुष प्राणनाथ है। वेद के अंदर ऋषियों ने मंत्र का साक्षात्कार करके त्रिपाद ऊर्ध्वम उद्देत पुरुषः कहकर जिसके प्रति संकेत किया, वो त्रिपाद ऊर्ध्व उद्देत पुरुष प्राणनाथ है। कठोपनिषद के अंदर यमाचार्य ने नचिकेता को क्षरात परतः पराह कहकर के जिसके प्रति संकेत किया, वो क्षरात परतः पराह प्राणनाथ है। कबीर ने अपनी वाणी में जिसको बेहद के परे परम पुरुष कहकर के संबोधित किया, कबीर का वह परम पुरुष प्राणनाथ है।
यजुर्वेद में जिसे आदित्य वर्ण वाला कह करके उसे पाने के लिए प्रयास करने का कहा गया, वो आदित्य वर्ण वाला पुरुष जिसकी आदित्य वर्ण की शोभा है, वह प्राणनाथ है। शुक्रोसी भ्राजोसी, वेद की ऋचाओं ने जिसे शुक्र कहा, भर्ग कहा, वो जो शुक्रमयी है, वह जो भर्गमयी है, वह प्राणनाथ है। और तारतम वाणी के अंदर एक सरल साधारण सी चौपाई कि इंद्रावती कहे अक्षरातीत से खेल में आया साथ, दो सुपन ए तीसरा दिखाया प्राणनाथ। कि इस हद बेहद अक्षर की चतुष्पाद विभूति और अक्षर के धाम से भी परे परम धाम के अंदर मूल मिलावे में जो युगल स्वरूप बैठा है वह प्राणनाथ है। अब फर्क नहीं पड़ता ब्रह्म सृष्टियों को खेल दिखाने के लिए यदि वह अपने आवेश स्वरूप से ब्रजमंडल में माखन भी चुराए तो हमने उसे भी प्राणनाथ कहा। यदि वो खंड वृंदावन में जाकर के बांसुरी भी बजाता है, हमने उसे भी प्राणनाथ कहा। यदि वह गांगजी भाई के घर में बैठ करके चर्चा भी सुनाता है तो हमने उसे भी प्राणनाथ कहा। और यदि वह इस पन्ना की धरती में महाराजा छत्रसाल के दरबार में आता है, जिसके लिए उसकी रानियों ने अपनी साड़ी के पावड़े बिछा दिए, हमने उसे भी प्राणनाथ कहा। ये मैं अपनी बात नहीं कह रहा हूं, वाणी कहती है कि मांगा किया राधा भाई का, पर ब्याहे नहीं प्राणनाथ। जिसने मांगा किया था और राधा को ब्याहा नहीं था, वो प्राणनाथ है। रासमंडल के अंदर कंठ बाहो श्याम जी एम रमती प्राणनाथ। इंद्रावती जी कहती हैं कि हम दोनों सखियों ने अपने कंठ और बाजुओं में उनको घेर लिया है और देखो हमारे प्राणनाथ हमारे साथ खेल रहे हैं, रामते कर रहे हैं। जो रामतों में रम रहा है अखंड वृंदावन के अंदर, वो आवेश हमारा प्राणनाथ है। भी श्रीमुख कहे वचन ढूंढ, प्राणनाथ कहे वचन ढूंढ कांढनो अपनो साथ। जो गांगजी भाई के अंदर देवचंद्र जी का तन बैठा है, उसके अंदर जो आवेश बैठ करके सबको चर्चा सुना रहा है, वह भी प्राणनाथ है। और यही टीका, यही पावड़ा, यही न्योछावर आए श्री प्राणनाथ के चरण पर छत्ता बलि बलि जाए। और जो यहां पन्ना की धरती में पधारा है, वह भी प्राणनाथ है।
यह एक विचारणीय प्रश्न है कि जिसको आज तक अगम्य कहते रहे, आज वो गम्य हो गया। लेकिन उस प्राणनाथ जी की पहचान जिनको मिली, उनका दुर्भाग्य कि वो ही प्राणनाथ जी को पहचान नहीं सके। स्वामी जी कई बार कहते हैं कि आज मंचों से प्राणनाथ जी को एक संत, एक महंत, एक सिद्ध और एक साधु की तरह प्रस्तुत किया जाता है। कोई कहता है कि वह भक्त हैं। मैं आपको एक बात कहता हूं, यह मूल मंत्र है, आप इसको हमेशा याद रखिए। जब भी आपको किसी की पहचान करनी है, आप उसकी पहचान के लिए उसके मानने वालों के पास मत जाइए, क्योंकि हर मानने वाला अपने गुरु को या अपने आराध्य को दुनिया में सबसे बड़ा बताता है। जिसकी पहचान कर रहे हैं, उसने जो लिखा है या जो उसने कहा है, आप उसको पढ़िए। तारतम वाणी की एक चौपाई है, रेहू नाही रेहू नाही, सिद्ध साध संतरी भगत। रेहू नाही रेहू नाही। आप जानते हैं यहां पर दो बार कहा गया, जो भी मुख्य विषय होता है, कोई भी वक्ता होता है, वो उस विषय को दो बार दोहराता है। मैं भी इस विषय को दो बार पुनः इसको दोहरा रहा हूं। इस चौपाई में भी कहा है, रेहू नाही रेहू नाही, मैं नहीं हूं, मैं नहीं हूं। क्या? सिद्ध साध संत री भगत, कि मैं कोई सिद्ध नहीं हूं, मैं कोई साध नहीं हूं, मैं कोई संत नहीं हूं और मैं कोई भगत भी नहीं हूं। ना ही वैष्णव अपरस आचार, और मैं कोई वैष्णव भी नहीं हूं। जात कुटुंब कुल ऊंच न नीच, ना ही मेरा संबंध किसी जाति से है, ना ही मेरा संबंध किसी कुटुंब परिवार से है, और ना ही वर्ण अठार, और ना ही मैं समाज में प्रचलित अठारह वर्णों से हूं। वाणी की एक यह चौपाई श्री प्राणनाथ जी के स्वरूप का वास्तविक निरूपण करती है। लेकिन उसे पहचाना किसने? उसे केवल उसी ने पहचाना जिसके अंतर चक्षु खुल गए, जिसके अंदर परमधाम का अंकुर था, जिसकी आत्मा तड़प रही थी बिरहा में, जिसे प्रतीक्षा थी उस प्रियतम की। उसने अपने प्रियतम अक्षरातीत को पहचाना, उसकी आत्मा ने साक्षी दी। इसीलिए मैंने दो दिन पहले भी उदाहरण दिया था। श्री जी ने यदि छत्रसाल जी को निमंत्रण भेजा, छत्रसाल जी से पहले मेड़ता में जब श्री जी थे तो जसवंत सिंह जी को भी चिट्ठी लिखी थी। जसवंत सिंह जी जोधपुर के राजा थे। राजा थे लेकिन वेदांत के विद्वान थे। उनके ग्रंथों को श्री जी ने पढ़ा। उन्होंने वेदांत पर एक ग्रंथ लिखा था, वेदांत सिद्धांत बोध। श्री जी को लगा क्या पता इसमें परमधाम की कोई ब्रह्म सृष्टि हो। श्री जी ने उसके उद्बोधन के लिए दो पत्र लिख करके राजा के पास भेजे और दूसरे पत्र में श्री जी ने एक बहुत मूल्यवान बात लिखी। श्री जी कहते हैं कि सिर साटे तो ना देऊं, कि जसवंत सिंह यह जो ज्ञान है सिर साटे तो ना देऊं, कि यदि तू अपना सिर भी काट करके मेरे चरणों में रख दे तो भी यह ज्ञान का तू अधिकारी नहीं है। पर ना ही राखूं अंतर, लेकिन मेरे हृदय की यह सबसे बड़ी पीड़ा है कि मैं कोई अंतर नहीं रखना चाहता। जो मुझे मिला है वो मैं सबको देना चाहता हूँ। जिस रस को मैंने चखा है उसका स्वादन मैं हर किसी को कराना चाहता हूँ। जो दीपक मेरे अंदर प्रज्वलित हुआ है, मैं चाहता हूँ कि उस दीपक की लो से हर किसी के हृदय क्षेत्र में ज्ञान का वह दीपक प्रज्वलित हो जाए। यह मेरी विवशता है जो तुझे यह संदेश भेज रही है, सिर साटे तो न देऊं। यदि तू सोचे कि तू इसका अधिकारी है तो यह मत समझना। तो यदि अपना सिर भी साट करके काट करके मेरे चरणों में रख दे तो भी तू इसका अधिकारी नहीं बन सकता। सोचिए, यदि ऐसा प्रियतम हमें हमारे जीवन में मिला तो हमारे सिर पर यही उत्तरदायित्व होना चाहिए कि सबसे पहले हम उस स्वरूप की पहचान करें कि हमें इस संसार में कौन मिला है। उस स्वरूप की पहचान करने के बाद संसार में हम उनकी पहचान दूसरों को भी कराएँ। यही वास्तविक रूप से हमारी जागनी होगी। और जो संकल्प हम तारतम के समय लेते हैं कि ए वाणी मत के लेऊं जो इनको सार, और फिर इस सुख को मैं संसार में बांटूं, संसार में भी दूसरों के हृदय में ज्ञान का दीपक प्रज्वलित हो, ऐसी कामना के साथ हम जब तारतम लेते हैं तो हम उस कार्य क्षेत्र पर, उस मार्ग पर आगे बढ़ें। मेरा समय भी पूरा हो रहा है, बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि हम प्राणनाथ जी के वास्तविक स्वरूप की पहचान करें।
जिसने इस संसार को बनाया है, कितना हास्यास्पद होगा कि यदि हम उसकी जयंती मनाने लग जाएं। जो रुद्र रूप धारण करके संसार का प्रलय करेगा, कितना हास्यास्पद होगा कि हम सफेद कपड़े पहन करके रुदन करने लग जाएं कि वो मर गए। जिसने छह दिन की लीला में इस संसार को अखंड करने की नींव डाल दी, कितना हास्यास्पद होगा कि हम उस प्राणनाथ जी की भी छठी मनाएं। यह समय है, साथ जी जागियो, ये हांसी का है ठौर। हम हांसी के पात्र ना बने, हम इस फेरे को सफल करने के लिए ब्रह्मवाणी की पहचान करें, प्राणनाथ जी की पहचान करें। क्षर अक्षर से परे उस उत्तम पर ब्रह्म पर पुरुष प्राण अक्षर प्राण, प्राणों के नाथ प्राणेश्वर प्राणनाथ जी को पल पल अपने हृदय में बसाएं। इसी शुभ कामना के साथ, इसी मंगल कामना के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रणाम।